Hello friends, welcome to high study. एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ आप लोगों का स्वागत है। nvs नवोदय विद्यालय समिति की रिक्रूटमेंट चल रही है। सारी पोस्टों का इंटरव्यू कंप्लीट हो चुका है। Document varification भी 30 सितंबर तक सारी पोस्टों का कंप्लीट करवा लिया जाएगा। उसके बाद से जो एक पोस्ट आती है हमारी जिसमें trade test होना था, वो पोस्ट थी हमारी mess helper की। तो mess helper की जो trade test है इसमें क्या होना था, trade test होना और document verification होना, दोनों एक साथ होंगे। इसी के रिगार्डिंग कल nvs की ओर से ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को एक नोटिस डाला गया है कि किन किन कैंडिडेट का document verification और trade test करवाया जाएगा। अब मैं आप लोगों को इस नोटिस की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इस नोटिस में क्या-क्या चीज़ मेंशन कर रखी है। सबसे पहले ये किसके लिए, schedule of the trade test, आप लोगों का जो शेड्यूल है उसकी जो डिटेल है वो जारी कर दी गई है nvs की ओर से, आपका जो trade test होना है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग। इन लोगों ने बताया कि आप लोगों का जो रिजल्ट वगैरह बताया था, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आपको जो मेन चीज़ याद रखनी है, इन the notice, ये नोटिस कब आया था, जो 23 सितंबर को एक नोटिस डाला गया था, उसमें इन लोगों ने आप लोगों को बता दिया था कि आप लोगों का जो पैटर्न है वो क्या रहेगा trade test का। वो यहाँ पर इन लोगों ने आप लोगों को एक बार फिर से रिमाइंड करवा दिया है। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोगों का जो trade test and document verification होगा वो इन लोगों ने छः सिटी, छः और दो आठ सिटी सेलेक्ट कर रखी थी कि आठ सिटी में ही होगा। तो अभी इन लोगों ने छः सिटी का जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो बता दिया है कि छः सिटी में कहाँ कहाँ पर आप लोगों का document verification होगा। आप लोग देख सकते हैं जो भोपाल सिटी है उसमें किस तारीख को होगा, तेरह अक्टूबर से लेकर के पंद्रह अक्टूबर के बीच होगा। उसके बाद जो चंडीगढ़ है वहाँ पर आठ अक्टूबर से लेकर के नौ अक्टूबर के बीच होगा। हैदराबाद में पंद्रह अक्टूबर को कराया जाएगा। नेक्स्ट जो जयपुर है वहाँ पर जो दस अक्टूबर से लेकर के पंद्रह अक्टूबर तक कराया जाएगा। जो पुणे सेंटर है, पुणे सेंटर पर सत्रह अक्टूबर से लेकर के इक्कीस अक्टूबर के बीच करवाया जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं जो आप लोग जो शिलोंग है, जो असम में है, जो मेघालय में है, वहाँ पर document verification छब्बीस अक्टूबर से लेकर के सत्ताईस अक्टूबर तक करवाया जाएगा। आप लोग ये यहाँ ये जो वेन्यू है आप लोग ऐसे ध्यान से देख लीजिए कि आप लोगों का document verification किस सेंटर पर किस तारीख को होगा। मैं कैंडिडेट की लिस्ट भी प्रोवाइड करवाऊंगा आप लोगों को कि किस कैंडिडेट का किस सेंटर पर document verification and trade test करवाया जाएगा। उसके बाद इन लोगों ने बताया है कि हम लोग लिस्ट भी दे देंगे कि किस कैंडिडेट की जो का जो document verification और trade test कहाँ पर होगा। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं, इन लोगों ने मेंशन कर रखा है candidate are requested to report for trade test document verification at the allotted date time and venue. आप लोगों को उसी जो अलॉटेड डेट दे रखी है उसी टाइम पर आप लोगों को प्रेजेंट होना है document verification के लिए और trade test के लिए। उसके बाद इन लोगों ने बताया कि in case any candidate report Report wrong venue, अगर आप लोग गलत तरीके रॉन्ग वेन्यू पर चले जाते हो, she will be treated as a absent, उसको एबसेंट मान लिया जाएगा अगर आप रॉन्ग वेन्यू पर चले जाते हो। तो आप लोग ध्यान रखना, एक बार अच्छे से लिस्ट देख लेना। वो लिस्ट मैं आप लोगों को बताऊंगा भी, लास्ट में दिखा दूंगा वो लिस्ट किस कैंडिडेट का कहाँ पर होगा, उसमें से आप लोग चेक कर लेना। आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ उसी एग्जैक्ट वेन्यू पर पहुंचना है जहां पर आप लोगों का Document Varification करवाया जाएगा। उसके बाद trade test और document verification will be conducted. Next देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट नोट है, नो रिक्वेस्ट। आप लोग कोई भी रिक्वेस्ट चेंज नहीं कर सकते हैं कि आप लोगों का वेन्यू चेंज कर दिया जाए। जो वेन्यू nvs ने अलॉट कर दिया है उसी वेन्यू पर आप लोगों का trade test और स्किल टेस्ट करवाया जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, the process of document verification will also be carried out on the same date, यानी कि Document Varification और आप लोगों का जो trade test है दोनों सेम डेट पर करवाया जाएगा। सबसे पहले ये लोग Document Varification करवाएंगे, जब आप लोगों के कंप्लीट डॉक्यूमेंट जो डॉक्यूमेंट्स है चेक हो जाएंगे उसके बाद आप लोगों की जो नेक्स्ट स्टेज है trade test वो करवाया जाएगा। उसके बाद इन लोगों ने बोल रखा है not eligible, अगर आप लोग Document Varification में एलिजिबल नहीं हो पाते हैं तो आप लोग trade test में अपीयर नहीं हो पाओगे। ये भी यहाँ पर will not be allowed to appear for trade test, आप लोगों को trade test में अपीयर होने के लिए अलाउड नहीं किया जाएगा। क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। उसके बाद देख लेते हैं नो सेकंड चांस, आप लोगों को कोई दूसरा चांस भी नहीं दिया जाएगा। जो आप लोगों को फर्स्ट चांस मिल रहा है इसी चांस में आप लोगों को अपना Document Varification कंप्लीट करवा लेना है। नेक्स्ट देख लेते हैं। उसके बाद उसके बाद मैं आप लोगों को बता दे, हाँ अब मैं आप लोगों को जो लिस्ट है वो दिखा देता हूँ किस कैंडिडेट का किस डेट में होगा, किस सेंटर पे होगा, वो आप लोग इस लिस्ट में से चेक कर लेना। इस लिस्ट को डाउनलोड करने का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दे रहा हूँ, वहाँ से जा कर के आप लोग ये लिस्ट डाउनलोड कर लीजिए और अपना सेंटर सही से चेक कर लेना। एक बार कहीं मिसप्रिंट हुआ या गलत सेंटर पर पहुंच गए तो आप लोगों का Document Varification और trade test कैंसिल कर दिया जाएगा, आप लोगों को nvs एब्सेंट प्रेजेंट कर देगा, एब्सेंट मान लेगा। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं ये पहला वेन्यू है, ये कहाँ पर होगा, भोपाल में। जिस जिस भी कैंडिडेट का Document Varification और trade test होगा मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे चेक करना है, मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर सीरियल नंबर चेक करिए। आप लोगों के पास 28 जून 2022 को जो रिजल्ट आया होगा उसमें एक लिस्ट होगी जो mess helper की पोस्ट के लिए, उसमें जा कर के अपना सीरियल नंबर चेक कर लीजिए। अगर ये रिजल्ट आप लोगों के पास नहीं है तो इस रिजल्ट को भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। वहाँ से जा कर के आप लोग जो 28 जून को mess helper की पोस्ट के लिए जो सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट आई थी उसमें से जा कर के आप लोग अपना सीरियल नंबर चेक कर लेना। I think आप लोग अपना सीरियल नंबर चेक कर लोगे। उसके बाद आप लोग अपना जो एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर है, जब आपने फॉर्म भरा होगा उस टाइम मिला होगा, उसको चेक कर लेना।
नेक्स्ट आप लोग अपना रोल नंबर चेक कर लेना, आप लोगों के एडमिट कार्ड पर आप लोगों का रोल नंबर मेंशन होगा। नेक्स्ट अपना नाम चेक कर लेना और किस डेट में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप लोग डेट ज़रूर देख लेना कि आपका जो Document Varification है किस डेट में हो रहा है और किस टाइम पर पहुंचना है। एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे कैसे चेक करोगे। रिजल्ट में अपना सीरियल नंबर चेक कर लेना, उसके बाद एप्लीकेशन नंबर चेक कर लेना, नेक्स्ट रोल नंबर देख लेना, उसके बाद अपना नाम चेक कर लेना और डेट ज़रूर अच्छे से चेक कर लेना। अगर आप किसी रॉन्ग डेट पर रॉन्ग वेन्यू पर पहुंच जाते हो तो nvs आपको एब्सेंट करके आपका Document Varification कैंसिल कर देगा। इन लोगों ने पहले ही मेंशन कर रखा है। उसके बाद आप लोग अपनी जो टाइमिंग है, ये मॉर्निंग की टाइमिंग है, ये भी चेक कर लेना। ये जो लिस्ट है हम लोग देख लेते हैं, ये भोपाल रीजन की चल रही है, इसमें 51 पेज है। मैं आपको इसका जो नेक्स्ट सेंटर है वो दिखा देता हूँ। ये अभी भोपाल की है। नेक्स्ट आप लोगों की आएगी जो चंडीगढ़ रीजन है, जो चंडीगढ़ का वेन्यू है वहाँ पर भी Document Varification कराया जाएगा। वो लिस्ट मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ जो चंडीगढ़ की है। ये लिस्ट यहाँ से जो पेज नंबर 12 है, इससे आप लोगों को जो चंडीगढ़ वेन्यू है वहाँ पर लिस्ट स्टार्ट हो जाती है कि जिन कैंडिडेट का चंडीगढ़ में Document Varification होगा वो यहाँ से चेक कर सकते हैं। वही तरीका रहेगा, आप लोग अपना सीरियल नंबर चेक कर लेना। सीरियल नंबर के बाद आप लोगों का जो एप्लीकेशन नंबर सीक्वेंस नंबर है वो चेक कर लेना। फिर उसके बाद रोल नंबर और नाम और डेट ज़रूर अच्छे से चेक कर लेना। मैं ऑलरेडी बता दे रहा हूँ आप लोगों को, जो आप लोगों का सेंटर मेंशन है उसी पर पहुँचना है, रॉन्ग सेंटर पर मत पहुँच जाना, नहीं तो Document Varification आप लोगों का कैंसिल कर दिया जाएगा। अब मैं आप लोगों को जो नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट वेन्यू देख लेते हैं कि नेक्स्ट वेन्यू कौन सा है। उसके बाद ये हैदराबाद की लिस्ट, ये हैदराबाद का वेन्यू है। टोटल अभी छः वेन्यू की लिस्ट आई है, दो वेन्यू की लिस्ट अभी आनी बाकी है। कौन कौन से, एक तो लखनऊ वाला, लखनऊ वेन्यू की लिस्ट अभी तक नहीं जारी की गई है, और दूसरा है पटना। ये दो सेंटर है, पट, पटना वाला और लखनऊ वाला। इनका जो Document Varification का जो वेन्यू की लिस्ट है वो बाद में जारी की जाएगी। जैसे ही वो भी आ जाएगी मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट की कौन सा जो वेन्यू रहेगा आप लोगों का। जो नेक्स्ट वेन्यू है हैदराबाद ही चल रहा है अभी तो। उसके बाद जो नेक्स्ट लिस्ट रहेगी वो रहेगी हैदराबाद की, तो दिखा चुका हूँ मैं। हम लोग देखेंगे जो नेक्स्ट रहेगी, ये रही नेक्स्ट लिस्ट। ये किस स्टेट के इंस्टीट्यूट, ये आपके जयपुर की जो राजस्थान में है। तो ये राजस्थान में जिस जिस कैंडिडेट का Document Varification और trade test होगा mess helper की पोस्ट के लिए, वो यहाँ से चेक कर लेना। अपना serial number, application number, roll number, नाम और डेट जरूर अच्छे से चेक कर लेना। इनका 10 अक्टूबर से शुरू होगा। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं जो नेक्स्ट लिस्ट आती है आप लोगों की, ये तो जयपुर वाली चल रही है, जयपुर में बहुत सारे कैंडिडेट का करवाया जाएगा। उसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट वेन्यू है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि नेक्स्ट सेंटर कौन सा है। अभी तो ये जयपुर ही है।
हम लोग देख लेते हैं जो नेक्स्ट वेन्यू रहेगा कौन सा रहेगा। जयपुर की, जयपुर में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा है। उसके बाद जो नेक्स्ट सेंटर है आप लोगों का ये रहा, ये सेंटर है पुणे का। तो जिन भी कैंडिडेट का पुणे महाराष्ट्र में है वो लोग यहाँ से जा कर के अपना नाम, कैंडिडेट का नाम, roll number, application sequence number अच्छे से चेक कर लीजिएगा, नाम ज़रूर, और आप लोगों का जो trade test है उसकी डेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, रॉन्ग डेट पर आप लोगों को नहीं पहुंच जाना है। चलिए हम लोग नेक्स्ट सेंटर देख लेते हैं, ये पुणे वाला ही चल रहा है अभी। नेक्स्ट सेंटर है आपका पुणे के बाद कौन सा आएगा, पुणे के बाद है आप लोगों का जो शिलोंग वाला है, जो मेघालय वाला है। ये लास्ट सेंटर है, छठा सेंटर है। इसमें भी आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चेक करवा लेना, कैसे कैसे होगा मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, आप लोग चेक कर लेना। बस डेट का ज़रूर ध्यान रखना, जो डेट मेंशन कर रखी है उसी डेट पर आप लोगों को पहुँचना है, किसी भी रॉन्ग डेट पर आप लोग मत पहुँच जाइएगा। उसके बाद इन लोगों ने सेल्फ डिक्लेरेशन दे रखा है, इसको प्रिंट आउट निकलवा लेना, ये भी आप लोगों को लेकर जाना। ये कोविड का है डिक्लेरेशन, इसका भी लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अब मैं आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ। इन लोगों ने मेंशन कर रखा है कि दो सिटी ऐसी है जिनका trade test अभी डिक्लेयर नहीं किया गया। कौन कौन सी है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। एक तो आप लोगों की लखनऊ वाली है और एक पटना वाली है। इनका शेड्यूल अभी जारी नहीं किया गया है, छः छः सिटी का जारी कर दिया गया है, दो का रह गया है। जैसे ही वो शेड्यूल जारी होगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, किसी भी डॉक्यूमेंट में, मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए वीडियो बना दी है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो आप लोगों का जो nvs का 10 साल का सर्टिफिकेट है उसके, उसका जो डाउट है उसकी भी मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो वीडियो आप लोग वहाँ से देख लेना। जो 10 साल का सर्टिफिकेट का ईयर का जो एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट है वो भी डाउट आप लोगों का वहाँ क्लियर हो जाएगा। अगर अभी भी आप लोगों का कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट में कर देना, मैं आप लोगों का उसका जवाब कमेंट में दे दूंगा कि मेरा एग्जाम डेट नहीं मिल रहा है, मुझे रिजल्ट की, रिजल्ट के रिगार्डिंग हो, आप लोगों का वेन्यू के रिगार्डिंग हो, रोल नंबर के रिगार्डिंग कोई भी डाउट होगा तो आप उस डाउट को मुझे कमेंट में पोस्ट कर दीजिएगा, उसका रिप्लाई मैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स में दे दूँगा। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जैसे ही nvs की ओर से कोई भी पोस्ट के लिए इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इन्फॉर्म कर दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.